हलो फ्रेंद्स और वल्कम बाक टी यो फेवरिट यूटीव चैनल प्रो सेक्यूरिटीज बायो फ्रेंट बायो मेंटर हिमांशु मेगलानी इस वीडियो का टाइटल आपने पढ़ लिया होगा यह वाला वीडियो फ्रेंट्स काफी टाइम से मेरा प्रेंटिंग था अभी आज संडे मुझे टाइम मिला एवेंचुली सो आपके लिए यह वीडियो प्रिजेंट करने जा रहा हूं मैं वीडियो पूरा देखना विकॉ इसमें एक्सपर्ट बनने वाली टेकनीक बता रहा हूं मैं आपको वो भी फ्री ओफ कॉस्ट राइट और फ्री ओफ कॉस्ट से याद आया सामने अभी क्या है देखो एंजिल ब्रोकिंग का आपको टाब नजर आ रहा होगा यहां पर मैंने ओपन किया हुआ है यानि कि एं हमारा वो यहां पर आटोमेटिकली डला होगा आर के एमार के राइट सो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इस लिंक के थुर आप अकाउंट ओपन करेंगे तो क्या बेनेफिट मेलेगा आपको नमबर वन बेनेफिट यह होगा अगर आप इस लिंक के थुर अपना अकाउंट ओपन करेंगे सो मैं आपको अपने प्राइवेट टेलिग्राम चैनल का एक्सिस प्रोवाइट करूंगा वो कैसे अकाउंट ओपन करने के बाद आपको अपना क्लाइंट कोड मुझे वाटसअप करना है नमबर स्क्रीन पे आ रहा होगा या आप उस खेल खेलना है में फ्रेंट तो आप फटा फट से रजिस्टर कीजिए एंजल ब्रोकिंग पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही स्टॉक मार्केट से एजुकेशनल वीडियो के लिए और कंटेंट के लिए और फॉलो दा पीबिया इंडिकेटर बिकॉस यह इंडिके इसके अगर मैं बेसिक की बात करूं यहां पर चार्ट के उपर जैसे में लिया आया हूं यहां पर आपके सामने आईसी आईसी आईसा बैंक का चार्ट है इस गाप और गाप डाउन टेकनीक को समझने के लिए वापस से बोल रहा हूं वीडियो पूरा देखना विकॉस यह टेकनीक नहीं होगी बाबा कहीं पर रॉइन करते हैं ऐसा काम नहीं करते हैं जिसमें आपको मैं कुई ऐसी चीज गाइड कर तूं जिससे आपको benefit ना हो ठीक है वज़ेने के लिए पहले तो आपको समझेना पड़ेगा कि gap up और डाउन होता क्या है basic एक minute में समझाराल थी आपको gap up क्या होता है gap down वाइक ताइम फेम्यों करेंग यहाँ प्रइस पर कि यह price क्या है 371 के आसपास ICICA bank ने close किया था and next day उसके नीचे open किया यानि कि previous day closing price के नीचे जब हम open करते हैं और उस closing price और नए opening price में जो gap होता है उसे बोलते है gap down या gap up अगर हम closing price से उपर open करेंगे तो gap up open किया closing price से नीचे open करेंगे तो gap down किया अब यहां पर multiple ways होते हैं gap को समझाने के लिए partial gap होता है full gap होता है सो मैं technicality में कम जाओंगा मैं आपको technique के उपर ज्यादा समझाओंगा चीक है website राइट बिल्कुल सई सुना आपने एनसी इंडिया की website अब हम क्या करते हैं इससे हटा के एनसी इंडिया की website पे आ जाते हैं अब एनसी इंडिया की website पे देखें यहां पे मैंने कौन सा page open किया हूँ है प्री ओपन्म ठेक है प्री ओपन मार्केत जो होता है वह मैंने compare जो की आप एनसी इंडिया की website login सामने इसको ओपर klik करेंगे फोस्ट आप जो आपके पास आ रहा है प्री ओपन मार्केत आप इसको बडिक करेंगेसे यह इदेर्पध रिफ्रेश हो एत इत कॉब करके जब कोन सा शेर कितना ऊपर या कितना नीचे ओपन हो रहा है राइट प्री ओपनिंग सेशन में क्या हो रहा है सो हमें करना क्या है हमें पहली चीज अब्जर्व करनी है क्या चीज मार्केट का ट्रेंड चीक है कि मार्केट कैसा ओपन हो रहा है निफ्टी फिफ्टी के अगर हम ब प्राइडे को यानि कि last trading session पे जो हमारे को काम देखने को मिला है यह वो data है अब उस data के according काम क्या होता है देखो आपको pre open session में क्या मिला आप उसको पर नज़र डालिए सो यह exactly दिखा रहा है 10th July यानि कि last trading session नौ बच के 7 minute morning में 9-7 निफ्टी जो है minus 49 point open हो रहा है advances यानि कि जो shares निफ्टी 50 के जो shares है उसमें से 11 stocks जो है वो positive open हो रहे है 34 stocks negative open हो रहे है and 5 unchanged जिनके पीछ में कोई change नहीं है right so friends हमें इस situation में focus कहां करना है market कहां open हो रहा है gap down so हमें focus करना है and declines पे यानि कि 34 stocks जो नीचे open हो रहे है pre open session में आपको दिखा रहे है कि यह gap down उपर हो रहे है so हमें उन stocks के उपर focus करना है right so यह market को align कर लिया हमने इस situation में अब इससे क्या बनता है situation so आप देखे नीचे आएंगे यहां पर पहले आपको कौन से stock दिखा रहा है positive फिर दिखाएगा negative नीचे scroll करते जाएंगे हमें करना क्या है हमें simple यह जो percentage change लिखा इसके उपर क्लिक करना है एक बार मैंने क्लिक किया है सरफ one time आपके सामने यह stocks आ गए है जो सबसे जादा गिरने वाले stocks है यानि कि यह आप देखो सबसे उपर नाम है बजाज finance फिर ICICI bank फिर HDFC फिर infi राइट अब आपको क्या करना है सबसे पहली चीज 34 stocks declining है तो 34 के 34 में तो हम काम करेंगे नहीं हमें वही stock pick करने है जो की one percent से जादा यहाँ पे fall कर रहे है ठीक है दुबारा से repeat करो हमें सिरफ और सिरफ वही stocks pick करने है जो की market के साथ अगर market नीचे है तो वह भी नीचे आ रहे हो और second condition one percent से जादा minus में open हो रहे हूं राइट तो यहाँ पे अगर मैं इस simple सी technique को follow करूं तो मेरे पास कितने नाम आ रहे है फ्रेंट्स स्टार्टिंग के four names सबसे पहला stock कौन सा फ्रेंट्स बजाज finance सब आ जाते हैं charts के उपर और यहाँ पे बजाज finance open कर लेता हूं मैं एक second दीजिए यह हो गया बज finance ठीक है जी बजाज finance का chart मैंने यहाँ पे open कर दिया है five minute time frame आप यूस करेंगे ठीक आपको समझ आ गई होगी अब आपको यहाँ पे अपने charts पे दो indicator को plot करना है एक indicator जिसके बारे में मैंने पूरा वीडियो अच इंडिकेटर का correct use कैसे होता है वह आप उस वीडियो पे जाके in detail समझ सकते हैं जिसका नाम है वी वाप राइट यानि की वीवाप इंडिकेटर यहाँ पर यूस करेंगे second चीज जो हम यहाँ पर यूस करने वाले हैं वह actual में आप manually भी कर सकते हैं और indicator की help से भी कर सकते हैं जिसे बोलते हैं previous day low and previous day high mark करना right तो आपको करना क्या है आपको previous day low previous day high चाहिए और वीवाप इंडिकेटर चाहिए that is it अगर आप manually mark कर सकते हैं तो आप manually कर लीजिए otherwise trading view में इसका indicator भी available है जो कि आप indicators में जाके search कर सकते हैं यहाँ पर मैंने दोनों indicators plot किये हुए हैं वीवा line आगे आपके सामने दिस दा वीवाप line and second previous day high and low जो indicator है अगेन मैंने आपको बोला आप manually भी कर सकते हैं और indicator की help से भी कर सकते हैं तो यहां मैंने open कर दिया previous day low and previous day high का ठीक है अब आप देखो आपके सामने picture create हो गई है यह data है friends हमें जो यूस करना है because यहां हम gap down कर रहे हैं chance में more than 1% 1% से ज्यादा सो हम काम कैसे करेंगे अब उसको समझ लेते हैं सो मैं यह एक option है बार play का बार replay का तो मैं वो यहां पर आपको click करके दिखाता हूं कैसे actual में यह काम करेगा राइट सो यह option मैंने select कर लिया अब इसके तुरू आप देखिए यह जो option है कि trading view में available है क कि हम study करने के लिए हम पीछे की history यहने की candles को replay कर सकते हैं राइट सो यह मैंने select कर लिया है अब आप देखो यह first five minute candle form हुई है ध्यान से सुनना previous day high क्या है यह जो red dot आपको नजर आ रहा है यह exactly यहां पे है ठिक है जी यह previous day high है और यह previous day low है अगर share previous day high और previous day low को break नहीं कर रहा है gap down या gap up करते हुए यानि कि first five minute candle की जो opening होगी ध्यान से सुनों इस चीज को हमने close कहां किया था बजाज finance के अंदर 3330 के उपर open कहां कर रहे हैं हम बजाज finance के अंदर 3278 ठीक है हम gap down open कर रहे हैं सरफ यहां पर opening and previous closing के उपर आपको focus करना है तो हमने क्या किया अगर हम open कर रहे हैं इसके नीचे gap down बट हम previous day low को break नहीं कर रहे हैं opening price पे यानि कि हमारा gap down इतना बड़ा नहीं इसे बोलते हैं partial gap down ठीक है यह full gap down नहीं इसे partial gap down बोलते हैं सो जब partial gap down होता है उस दिन हम क्या करेंगे हम करेंगे wewap को follow आपने क्या करना है first candle आपकी form हो गई ठीक है आपने चार्ट पे wewap plot कर दिया previous day high previous day low आपका plotted है आपको पता है कि previous day high भी break नहीं किया previous day low भी break नहीं किया गाप डाउन करते हैं हमने previous day low break नहीं किया है ठीक है तो partial gap down जिस दिन होगा उस दिन आप क्या follow करेंगे जो stock का trend होगा stock का trend क्या है आप previous day trend देखो इसका क्या है क् trend नज़र आ आपको यहां पर अब ट्रेंड राइट अगें यहां पर ध्यान से सुनना क्योंकि बहुत mistakes होती है यहां पर अगर partial gap down हो रहा है तो partial gap में हम previous day trend follow करते हैं previous day trend को importance देते हैं राइट पार्शल gap down या gap up में यहां पर हुआ क्या gap down हुआ first five minute candle form हो गई अब हमने करना क्या है हमने सिरफ और सिरफ वेट करना है five minute candle के high के breakout का high के ऊपर हम अपना buy order place कर देंगे stop loss जो रहेगा वो breakout candle की previous candle का low रहेगा कैसे अब मैं बहुत जल्दी बहुत कुछ बोल गया तो आप यह breakout हुआ नहीं हुआ दो candle बनी बिल्कुल five minute candle के आसपास सो इस candle के अंदर यह third candle जो यहां पर बनी है इसके ऊपर देखो आप इसने क्या किया है exactly five minute candle के high को breakout दे दिया है राइट सो इसकी next candle के open price पे आप क्या करेंगे अपना buy order लेंगे यानिकि इसकी next candle जो form होगी अब उसकी opening पे ही आप अपना buy order लेंगे and जो stop loss होगा वो आपका इस candle का लोनी इसकी previous candle का low होगा आपका stop loss right understand करना बहुती अच्छे risk reward के साथ आपको बहुती बढ़िया trade मिलेगा right अब यहां पर आपको करना क्या है simple सी टेकनीक है जितना आपका stop loss है उसका into 1.5 कर देना वो आपका reward होगा यानि कि stop loss अगर आपका 10 रूपे का है तो target कितना होगे आपका 15 रूपे का right so हम कितना risk reward यहां पर carry करके चल रहे हैं 1-1.5 का risk reward carry करके चल रहे हैं ठीक है तो यह टेकनीक आपको समझ आ गई कि आपको क्या करना है अगर previous day high और previous day low के बीच में यानि कि partial gap down या partial gap up होत तो हम सिर्फ buy side का trade लेंगे अगर यहां पर breakdown मिल जाता 5 minute time frame का इधर low का तो हम वो trade नहीं लेते हैं right अब हमें यहां पर क्या मिला friends 5 minute का breakout मिल गया entry point आपको पता चल गया stop loss पता चल गया risk आपको पता चल गया कितना है उसी के according आप अपना reward set कर लेंगे यानि कि 1-1.5 का reward हो है कि हमारे पास actual में क्या situation हुई हमने यहां पर कहां यहां यहां पर entry ले ली चलो जी यहां entry ले ली next देखते हैं यह हमारे पास आपको दिख रहा है क्या flow बना gap down करने के बाद भी stock उपर गया ठीक है अब उपर गया यहां पर अगर 1-1.5 की अगर मैं आपको दिखाऊं long position आपकी long position कहा थी इधर राइट stop loss कहा था इस candle के low के नीचे सो यह candle हो गया आपका 18 रूपी 19 रूपी का stop loss है यानि कि आप 20 माल लीजे मोटा मोटा तो मैं average यहां पर देखूं तो 28 रूपी से लेकर 30 रूपी का मेरा target होना चाहिए तो 28 रूपी से 30 रूपी सो मेरा target है यहा गया within next 10 minutes मेरा target आ गया है so this is first technique of trading breakout and breakdown अब यहां पर second stock देख लेते हैं second stock कौन सा है ICICI bank अब ICICI bank के अंदर picture different है वो कैसे अब आप देखो यहां से आते हम ICICI bank के ओपर indicators वह यूज कर रहा हूं है VWAP and previous day high and low so अब यहां पर हमने फिर क्या ध्यान देना है कि ICICI bank ने closing कहां किया था और opening कहां कर रहा है opening अगर previous day low के नीचे कर रहा है that means previous day का trend जो था वो खतम previous day का low break हो गया तो भाई previous day का trend जो था वो खतम simple सी कहां नहीं है सो अब देखो आप यहां पर हमने क्या किया ICICI bank के अंदर देखा चलो जी ICICI bank के उपर नजर मार लेते हैं यह simple सी technique है बहुत काम आएगी आपके यह आपको दिखा यहां पर gap down gap down कहां से हुआ यह इसका previous closing price था open हुआ friends यहां पर green candle जरूर नजर आ रही आपको लेकिन opening price पर आपको ध्यान देना है जो मैं बार-बार बोल रहा हूं open कहा हो रहा है यह इसका low था previous day उस low के नीचे open हो रहा है अब अगर low के नीचे open हो रहा है तो आपको करना क्या है आप आपको सिर्फ और सिर्फ sell side का trade ही लेना है ठीक है या उस दिन आप buy side के trade की तरफ ना भागें क्योंकि हम previous day का low break कर चुके है opening में ही उसके नीचे अगर open हो रहे हैं तो that means हम गिरने वाले हैं और ऐसी situation में जब हम गिरने वाले हो तो buy trade नहीं लेना चाहिए तो हम क्या जो हमारा opening price है ठीक है हम देखेंगे first five minute candle देखो यहां पर बनी इसको मैं फिर आपको replay करके दिखाता हूं ठीक है जी सो यह हो गया हमारा first five minute candle जो बना उससे आपको idea मिल जाएगा यह देखो this is the exact picture ठीक है यह बिल्कुल exact picture है इसकी अब यहां पर आपको dot नहीं नजर आ रह करता हूं exactly है 365.25 राइट हम open का कर रहे हैं यहां पर green candle में 364 के राउंड तो हम previous day low के नीचे open कर रहे हैं हाला कि उसके बाद भी हमने candle जो close की है वो green color में close की है सो फिर भी हमें करना क्या है हमें buy side का trade नहीं लेना है because हमने previous day low break कर दिया है अब यहां आप क्या करेंगे previous day trend जब आपको पता है opening में ही तूट गया है तो आप इसके breakout को trade नहीं करेंगे यानिकि 5 minute के breakout को trade नहीं करेंगे आप 5 minute के breakdown को trade करेंगे my dear friends ठीक है और breakdown को कैसे trade करेंगे कि जो first 5 minute candle का low है इवन दो यहां पर आप 5 minute candle के low का breakdown भी trade कर सकते है और आप क्या trade कर सकते है previous day low जो है ना previous day low जो आपने mark किया है उसका breakdown भी आप trade कर सकते है देखो यहां पर क्या हुआ first 5 minute में breakdown जरूर हुआ बट वो green candle थी तो इसमें हम trade नहीं लेंगे हम क्या लेंगे trade जब वापिस से यह इस level को breakdown करेगा कैसे अब आपको दिखाते हैं सामने chart पे यह आपके सामने chart है इसे हम play करते है यह देखो आपके सामने green dot बना आ गया यह green dot क्या है यह previous day low है अब यह previous day low के उपर ही चल रहा है वीवाब के उपर चल रहा है लेकिन हमें क्या करना है ट्रेड नहीं लेना है बाई साइड का ठीक है जी हमें क्या देखना है कि कैसे कभ यह वीवाब के नीचे आएगा जैसे यहाप के नीचे आएगा अब major चीज क्या ज़िए कि जो previous day इसका low था उसका breakdown हो जाए तो next candle हमारी entry candle होगी और stop loss target same 1-1.5 के risk reward के साथ हम काम करेंगे चलो देखते हैं कैसे आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं यह आगे जी हमारी breakdown candle this red candle is our breakdown candle next candle के अंदर हमने क्या करना है friends यहापर next candle के अंदर हमने sell side की entry लेनी है सो हम क्या करते हैं यहां से position open कर देते हैं short position यह हमने opening price पर open कर दिया इधर stop loss का होना चाहिए breakdown candle की previous candle का high right breakdown candle की previous candle का high लगा दिया stop loss आ रहा है हमारे पास 1 रूपी 15 पैसा so target हमारे पास मोटा मोटा कितना आना चाहिए अगर हम 1 रूपे का stop loss लेते हैं तो 1.5 रूपे का target आता ह 15 पैसे और ज्यादा ले रहे हैं तो almost 20 पैसा और ज्यादा हमारे पास target आना चाहिए so target आएगा हमारा 1 रूपी 70 पैसा का ठीक है 1-1.5 risk reward maintain करने के लिए so आप देखिए 1-1.5 risk reward हमने आपे set कर दिया है entry हमें मिल चुकी है देखो friends यहां पे एक चीज लॉजिकल आपको बता दोनों कैंडल में से जिसका हाई ऊपर होगा आपको उसके ऊपर stop loss लगाना है right make this thing clear second चीज आप जब भी stop loss अगर breakdown candle के ऊपर लगाएंगे आप देखो यहां पर आपका stop loss हेट हो जाता market को पता है कि लोग कहां पर stop loss लगाते है ठीक है तो आएगी आपका stop loss खाएगी और फिर trade में चलना शुरू हो जाएगी right so यहां पर आपको stop loss breakdown candle या उसकी जो previous candle है उन दोनों के हाई में से जून सा point उपर है उसके उपर लगाना है right अब previous candle का हाई उपर है इसलिए मैं 90% cases में आपको previous candle का हाई ही उपर मिलेगा so यह हमने इसके उपर stop loss लगाया target लगा दिया अब हम देखते हैं जी हमारा target कहां चल रहा है कितनी दिर में आएगा क्या हम stop loss खाएंगे यह हम target खाएंगे चिक है यह देखो यह पूरा दिन यहां पर अभी तक क्या हो रहा है व्र यह जो opening price था हमारा हम इसके पास support ले रहे थे ठीक है opening price के वाँ पर opening price भी break हो गया अब इस candle में और हमारा target भी hit हो गया है as per 1-1.5 risk reward ठीक है जी सो आप समझ गए कि आपको दो टिकनीक बताइए मैंने एक जिसने हम previous day high और previous day low break कर देते हैं that means वो trend changing that means वो कौन सा दे है trend change हो गया अगर share uptrend में है और previous day low को break कर रहा है या share sideways में है और previous day low को break कर रहा है that clearly means कि हम नीचे जाने वाले हैं because हमने lower low formation करना start कर दिया है right clarification हो गए आपको उसके बाद यानि कि previous day low जब break होगा तो हम उस दिन क्या करेंगे सिरफ sell side का trade ही प्लान करेंगे टेकनीक आपको बता दिया है और जब low और high break नहीं होते तब हम previous day trends होता है उसको priority देते हैं because वो होता है partial gap down या partial gap अब इसे बोलते हैं full gap down right तो यह आपको exactly एसे टेकनीक फॉलो करेंगे risk reward हमेशा हमारा क्या है favorable favorable क्यों हम हर एक situation में हर एक trade में risk कम reward जादा लेके चलते हैं ठीक है तो उससे क्या होगा अगर हमारी accuracy 60% भी आएगी तो भी हम अपने घर profit लेके जाएंगे तो यह है मेरा motive ठीक है जी अब simple सी टेकनीक थी आपको समझ आ गई अब आपको फटा फट से क्या करना है like बटन को press करना है share करना है इस वीडियो को अपने friends के साथ उनी family के साथ जो और क्या करना है चैनल को subscribe करना है और हमारे साथ जोडने के लिए friends जैसे कि आप already part of family है बट अगर आप मेरे साथ associated रहना चाहते हैं live market updates के लिए आप चाहते हैं कि मैं आपको वह चीज़े प्रोवाइड करूं तो आपको करना क्या है आपको simply account open करना है एंजल ब्रोकिंग के part of this family ऐसे ही बज़ेदार तरीके से काम करते रहें आप भी profit कमाए मैं भी profit कमाऊ दोनों profit कमाएंगे तभी तो होगा friends मेरा motive complete जो की है let's grow wealth together right so friends video करता है ही पर wind up video को like channel को subscribe follow the PBI अब मिलेंगे आपसे अपनी next video में till then goodbye and take care